असलाम वालेकूम वेलकम टू माय चैनल मेरा नाम है जनमीन और आप देख रहे हैं गुड़ लग चैनल आज में बना रहे हैं बेकरी स्टाइल में पीजा जो बहुत ही मज़ेदार बनता है यह मैं आपको अवर्प और विदाउट अवर्ण मनाना सिखाऊंगी तो चले शुर मैंने आप नमक लिया है एक चम्मच चीनी दो से तीन चम्मच घीली है एक चम्मच ईस्ट और एक ज़त अंडा तो सबसे पहले हम मेते में नमक डालेंगे नेकिंग पाउडर चीनी ईस्ट और घी डालेंगे घी डालेंगे इस एच्छे से मिक्स कर लेंगे अम्मे इसमें अंडा तोड़के डाल दूँगी और अंडे को भी अच्छी तरह इसमें मिक्स कर लूँगी मेते में अम्मे इसमें थोड़ा थोड़ा तरके नीन करम पाणी जालूँगी अब भाद में थोड़ा से घी लगाओ के इस इच्छी तरह गूल देंगे देखें डोगो मैंने अच्छी तरीके से घूनती है देखें कितनी जबरदस डोग हमारी त्यार हुई है अब हम इसे दो गंटे के लिए राइस होने के लिए रखतेंगे अब हम पीज़े के स्टफिंग ट्यार करेंगे उसके लिए जो मैंने चीज़े लिए आदर किलो चिकन लिए जिसको मैंने के लिए रखतेंगे मैंने बॉइल करके उसके बारी बारी क्रेशे कर लिए थे तीन चौप के हुए प्याज लिए एक शिम्ला मिर जिसको मैंने काट लिए एक टमाटर इसको मैंने काट लिए एक चोटी कटूरी मैंने टमाटो कैचप लिए और दो मैंने चौप के हुए सब्स मिच्चे लिए थोड़ी सी मौस रेला चीज ली थी जिसको मैंने कश कर लिए तो चले शुरू करते हैं यहां कड़ाई में मैंने एक जम्र छी लिए इसमें मैं प्यास डाल दूँगी प्यास को मैं इतनी देयों तक पकाऊंगी कि इसका सारा पानी खुश्क होच है और यह सुकर के आधे होचे प्यासों का अगर हमने बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है हमने इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है कि ताकि इसका सारा पानी खुश्क होचे देखें प्यास का सारा पानी खुश्क होगया है अमेज में छोप की वे सब स्मिर्चरा आदोंगी चिकन आदा चमन्स नमक आदा चमन्स मोटा पिसा हो जीरा एक जमच काली मिल्च और आदा चमन्स चाट मिसला डालके इसे इच्छी तरह मिक्स करेंगे देखें हमारी पीज़े की स्टफिंग त्यार हो गई है अब हम चुला बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रपतेंगे देखें हमारी डॉप बहुत ही जमर्दस राइज हो चुकी है अब हम इसके प्लास्टिक राप उतारेंगे और इसकी सारी एर निकाल देंगे देखें सारी एर मैने इसकी निकाल दिये अब हम पीजा ट्रे लेंगे एक में अवन में बनाऊंगे और एक विदाउट अवन बनाऊंगी इसे हम ग्रीज कर लेंगे त्रेकों मैंने अच्छे तरह ग्रीस कर लिये अब मैं टोगाई पेड़ा बनाऊंगी और इसे डोग में सारा फेला दूंगी इस पे पीजा ट्रे पे देखें मैंने इसे सारा पीजा ट्रे पे फेलादी है डोजो है मैंने यह आधा इंच मोटी लिए इसकी अब मैं इसके अपर टमाटो केचप लगाएंगे अच्छी तरह टमाटो केचप को इसके अपर फिला देंगे अब मैं इसके अपर चिकन के स्टफिंग लगाएंगे तो देखें स्टफिंग को भी मैंने डोग के अपर अच्छी तरह पिला दिया अब मैं इसके अपर शिम्ला मिर्च रखूँगी पासले पासले पे टमाटो चीज देखें चीज को भी मैंने अच्छी तरह पिला लिये हमारा एक पीज़ा त्यार हो गए इसी तरह हम दूसरा भी त्यार कर लेंगे तो देखें दोनों पीज़े मैंने त्यार कर लिया है यह मैं अवन में बेग करूंगी और यह वाला मैं पतीले में बेग करूंगी इसे मैंने पतीले में रख दी है इसे हम तरम्यानी आग पे सिरफ 15 मिंट के लिए बेग करेंगे तो अब मैं इसके अपर ढुकर लगा दूंगी 15 मिंट हो गए अब हम ढुकर उठाएंगे देखें हमारा पीज़ा त्यार हो गया है इसे हम निकाल लेंगे और अवन वाला भी त्यार होके है इसे भी हम निकाल लेंगे तो देखें ये हमारा अवन वाल है और ये विदाउट अवन वाल है तो आप मुझे कोमेंट करके बताएं कि आपको कौन सा पीज़ा सबसे ज़्यादा अच्छा लगा तो कैसी लगी रैसीपी मेरी तो अब मैं आपको काट के दिखाती हूँ मैंने इसे काट लिए देखें बहुत ही जबर्दस ये बेक हुआ है तो कैसी लगी आपको मेरी रैसीपी अगर आपको मेरी रैसीपी अच्छा लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ वाले बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली है डिलिशेज रैसीपी आपके पास सबसे पहने पहुँचे और जो मेरा दूसरा चैनल है लिटल शर्जर्मीर उसको भी सब्सक्राइब करतें उस चैनल का लिक मैं आपको डिक्स्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ खुदा आपीस